के आधार पर। ये वर्गीकरण है या क्लासिफिकेशन है या नॉलेज ऑर्गेनाइजेशन वाली यूनिट हम कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, अलेक्जेंड्रिया के कैलीमैकस द्वारा ग्रंथालय में पिनकास का व्यवस्थापन किस आधार पर किया जाता था? अलेक्जेंड्रिया के कैलीमैकस में, अलेक्जेंड्रिया के कैलीमैकस में कैलीमैकस द्वारा, अलेक्जेंड्रिया के कैलीमैकस द्वारा ग्रंथालय में पिनकास का व्यवस्थापन किसके अनुसार किया जाता था? अब आप पहले तो ये जानेंगे कि व्हाट इज पिनकास, ठीक है। कैलीमैकस में आपको मैं बता दूं कि प्राचीन समय में कोई वर्गीकरण पद्धति नहीं थी और वर्गीकरण पद्धति की आवश्यकता भी नहीं थी। कारण क्या है? ग्रंथ सीमित थे, बहुत ज्यादा ग्रंथ हुआ ही नहीं करते थे, तो ग्रंथों की सीमितता के कारण या तो उनको रंग के आधार पर या तो उनको आकार प्रकार के आधार पर, लाल किताबें एक साथ, हरी किताबें एक साथ, पीली किताबें बड़ी एक साथ, छोटी एक साथ, या फिर उनकी लंबाई चौड़ाई या वजन के आधार पर रखा जाता था। अलेक्जेंड्रिया के कैलीमैकस द्वारा ग्रंथालय में पिनकास, व्हाट इज पिनकास? ये पिनकास है प्राचीन ग्रंथ, जो प्राचीन अमूल्य ग्रंथ हैं उनको कहा जाता था पिनकास। ये पांडुलिपियों की तरह इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण दस्तावेज थे, डॉक्यूमेंट्स थे। अब इनका व्यवस्थापन किस आधार पर किया जाता था? फटाफट बताइए बच्चों, फटाफट बताइए। अलेक्जेंड्रिया के पिनकाज में किस प्रकार से किया जाता था? अलेक्जेंड्रिया के पिनकाज में विषयों का व्यवस्थापन किस आधार पर किया जाता था? Very good, very good. Uttam Singh Jatav ने बिल्कुल सही जवाब दिया है। उत्तम सिंह जाटव, आपका जवाब एकदम सही है। अलेक्जेंड्रिया के पिनकाज में आकार के आधार पर बड़ी किताबें एक साथ, छोटी किताबें एक साथ और मीडियम रेंज की किताबें एक साथ रखी जाती थी, ठीक है। और ये रंग, वजन और चौड़ाई के आधार पर प्राचीन समय में वर्गीकरण की यही पद्धतियां थी। या तो पुस्तकों को उनके रंग के आधार पर लाल एक साथ, पीली एक साथ, या उनके रंग नहीं तो उनके वजन, मोटी मोटी किताबें एक साथ, पतली पतली किताबें एक साथ, या फिर उनकी लंबाई चौड़ाई के आधार पर, तो यानी आकार के आधार पर किया जाता था। अब बताइए आकार, रंग आदि के आधार पर वस्तुओं के वर्गीकरण को क्या कहते हैं? आकार, रंग, वजन आदि के आधार पर वस्तुओं का वर्गीकरण क्या कहलाएगा? मतलब एक साथ हमने आकार, एक साथ किताबें बड़ी एक साथ, छोटी एक साथ, मीडियम साइज की किताबें एक साथ रखी है, तो ये वर्गीकरण कौन सा वर्गीकरण कहलाता है? क्वेश्चन नंबर टू, फटाफट बताइए बच्चों। क्वेश्चन नंबर टू, प्राकृतिक वर्गीकरण नेचुरल क्लासिफिकेशन है, आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन है, लॉजिकल क्लासिफिकेशन है या ग्रंथालय वर्गीकरण। ग्रंथालय में वर्गीकरण बिल्कुल नहीं किया जाता है, आकार प्रकार के आधार पर कभी भी रिकमेंड नहीं किया जाता है कि आकार प्रकार के आधार आधार पे आप करें ग्रंथालय में ग्रंथों का वर्गीकरण, ठीक है। और ये लॉजिकल क्लासिफिकेशन भी नहीं है, लॉजिकल क्लासिफिकेशन भी नहीं है, ये नेचुरल क्लासिफिकेशन भी नहीं है, तो ये किस प्रकार का वर्गीकरण है? ये है कृत्रिम वर्गीकरण। This is कृत्रिम वर्गीकरण। आकार प्रकार के आधार पर अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है आकार प्रकार के आधार पर वर्गीकरण क्या है, कृत्रिम वर्गीकरण। नेक्स्ट है निधानी पर ग्रंथ व्यवस्थापन की सर्वाधिक उपयुक्त पद्धति क्या है? निधानी बोलते हैं बुक शेल्फ को। What is the meaning of निधानी? निधानी मतलब आपकी बुक शेल्फ, ठीक है। अब आपका उस पर arrangement of books on the shelf किस प्रकार से करना चाहिए? सारी लेखकों की रंगनाथन की किताब एक साथ रखें, सारी बड़ी छोटी किताबें एक साथ रखें, लाल पीली एक साथ रखें, या सब्जेक्ट के अनुसार किताबों को व्यवस्थित करना चाहिए, या एक्सेशन नंबर के अनुसार किताबों को व्यवस्थित करना चाहिए, या एक्सेशन नंबर के अनुसार किताबों को व्यवस्थित करना चाहिए। बताइए, फटाफट बताइए। कंचन सैनी ऑनलाइन क्लास में क्लास चेंज कर दी है बच्चे। आज की क्लास समझ इसलिए नहीं आई है अजय नारेड़ा, क्योंकि आपने डिग्री कहीं से ली होगी, है ना। जिन्होंने रेगुलर डिग्री की है या जिन्होंने वीएमओयू के बच्चे हैं उन्हें अच्छे से समझ आई है बच्चे क्लास, ठीक है। जिन्होंने डिग्री ली है उनको समझ नहीं आई है क्लास, ओके। तो अब है आपका, अब ये टेक्निकल हो गया है, जो अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड ने आपका सिलेबस चेंज किया वो इसीलिए तो चेंज किया है ताकि आप विषय की नॉलेज जिनको होगी वही इस एग्जाम को पास कर पाएगा, ठीक है। स्क्रीन पे क्लियर नहीं दिख रहा क्या? शीनू वर्मा कह रही है स्क्रीन पे क्लियर नहीं दिख रहा। बच्चों बाकी बच्चे बताइए, इज इट क्लियर और नॉट? निधानी पर ग्रंथों का व्यवस्थापन की सर्वाधिक उपयुक्त पद्धति कौन सी है? वेरी गुड, विषय के अनुसार होना चाहिए निधानी पर ग्रंथों का व्यवस्थापन सब्जेक्ट के अनुसार होना चाहिए। नेक्स्ट है ग्रंथों को फलकों पर व्यवस्थित करना या उनका विवरण इस विधि से देना कि अध्ययन करने वाले के लिए सर्वाधिक उपयोगी हो। ये परिभाषा जब मैं वर्गीकरण पढ़ाती हूँ आपको तो बताती हूँ कि वर्गीकरण की परिभाषाएं इंपॉर्टेंट है। क्लासिफिकेशन की बड़ी-बड़ी परिभाषाएं, छोटी परिभाषाएं दोनों आती। बड़ी परिभाषा से कीवर्ड्स उठाकर क्वेश्चन पूछते हैं और छोटी परिभाषा एज इट इज पूछते हैं। तो आपका प्रश्न है, ग्रंथों को फलकों पर व्यवस्थित करना या उनका विवरण इस विधि से देना कि वो अध्ययन करने वाले के लिए सर्वाधिक उपयोगी हो। The arrangement books of books on shelf और description of them in the manner which is most helpful to those who read. ये परिभाषा किसने दी है वर्गीकरण की? बताइए, यह परिभाषा किसने दी है वर्गीकरण की? जो, अ, जो रेगुलर स्टूडेंट है फटाफट बताइए, ये परिभाषा किसने दी है वर्गीकरण की? Very good, very good, W C B Shears एकदम सही जवाब है आप सबका। देखिए, फलकों की जहाँ बात हो जाएगी, जहाँ फलकों की बात हो जाएगी, ग्रंथों को फलकों पर व्यवस्थित करना, तो वो क्या कहलाएगा? फलकों की बात है वो है आपकी जो, देखिए निधानी क्या होती है? निधानी होती है आपकी ये अलमारी, ठीक है, और ये है, ये क्या है? अलमारी के खाने क्या कहलाते हैं? फलक। और हम किसकी बात कर रहे हैं? फलकों की। याद रखिए, जब भी फलकों का नाम आएगा आप किससे जोड़ेंगे? डब्ल्यू सी बी शेयर से। निधानी इज ए वार्डरोब, अलमारी, और फलक उस अलमारी के खाने को कहते हैं। समान वस्तुओं को एक साथ रखना या अधिक विस्तार में समानता और असमानता के अनुसार वस्तुओं को व्यवस्थित करना ही वर्गीकरण है। समान वस्तुओं को एक साथ रखना और उसमें से असमान को अलग करना, ये परिभाषा इस तरह भी पूछी जाती है। समान वस्तुओं को एक साथ रखना और उसमें से असमान को अलग करना, ये किस विद्वान ने परिभाषा दी है? ऐसा रंगनाथन नहीं, ऐसा रंगनाथन की परिभाषा तो बहुत टेक्निकल है। किसी भी पुस्तक के विशिष्ट विषय के नाम को क्रम सूचक अंकों की अधिमान्य भाषा में परिवर्तन करना वर्गीकरण है। रंगनाथन की परिभाषा बहुत ज्यादा टेक्निकल है, मैं क्लास में आपको समझाती भी हूँ। किसी भी पुस्तक के विशिष्ट विषय के नाम को क्रम सूचक अंकों की अधिमान्य भाषा में परिवर्तित करना वर्गीकरण है। और यदि एक ही विषय की अनेक पुस्तकें हों तो उन्हें अन्य क्रम सूचक अंकों में परिवर्तित करना भी वर्गीकरण है। ये रंगनाथन की परिभाषा है। और रंगनाथन की परिभाषा में खास बात क्या है? रंगनाथन की परिभाषा में खास बात है, उन्होंने अपनी परिभाषा में बुक नंबर का उल्लेख किया है। उन्होंने अपनी परिभाषा में बुक नंबर का उल्लेख किया है।
डब्ल्यू सी बी शेयर्स की परिभाषा आ ही गई है फलकों से रिलेटेड। अब रह गए आपके दो व्यक्ति, दो व्यक्ति में आपके रह गई हैं मार्गरेट मान और हेनरी ई ब्लिस। तो ये परिभाषा किसकी है? मार्गरेट मान की। ये परिभाषा मार्गरेट मान की समान वस्तुओं को एक साथ वर्गी व्यवस्थित करना और उसमें से असमान को अलग करना इस मार्गरेट मान के अनुसार। अच्छा, इन्होंने कथन भी दिए हैं, शेयर्स ने, मार्गरेट मान ने, उन पर भी प्रश्न आपके बहुत सारे पूछे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट है, ग्रंथालय वर्गीकरण किसी विश-, ग्रंथ के विशिष्ट विषय के नाम को क्रम सूचक अंकों की अधिमान्य भाषा में अनुवाद है। Translation of the name of specific subject of a book into a preferred artificial language of ordinal numbers. अब बताइए, अभी अभी समझाया मैंने, किसकी परिभाषा है ये? वेरी गुड बच्चों, बताइए फटाफट फटाफट। क्वेश्चन नंबर छह, क्वेश्चन नंबर छह, वेरी गुड। अभी अभी मैंने बताया रंगनाथन की। यहाँ पर किसकी बात की है? Translation of the name specific subject a book into a artificial language की। ठीक है, अब है आपका ज्ञान का वह भाग जिसका विस्तार एवं विषय वस्तु का क्षेत्र एवं गहराई ग्रंथ में दर्शित विचारों के समान हो। ज्ञान का वह भाग जिसका विस्तार एवं विषय वस्तु का क्षेत्र एवं गहराई ग्रंथ में दर्शित विचारों के समान हो। The division of knowledge whose extension and intention are equal to thought content को निम्नलिखित में से क्या कहते हैं? पक्ष कहते हैं, यानी कि एक फैसेट कहते हैं, या बुक क्लासिफिकेशन कहते हैं, या नॉलेज क्लासिफिकेशन कहते हैं, नॉलेज क्लासिफिकेशन कहते हैं, या बोलते हैं इसको स्पेसिफिक, स्पेसिफिक सब्जेक्ट। बताइए बच्चों क्या कहते हैं? Question number seven, question number सात, फटाफट बताइए, बहुत आसान है ये। वेरी गुड, स्पेसिफिक सब्जेक्ट, विशिष्ट विषय कहते हैं इसको। नेक्स्ट है कार्य के तीन धरातल, इनको स्तर भी कहते हैं। तीन स्तर, आइडिया यानी कि वैचारिक धरातल, शाब्दिक धरातल या अंकन धरातल। इनको वैचारिक स्तर, शाब्दिक स्तर और अंकन स्तर भी कहते हैं। इनको किसने बनाया है? एस आर रंगनाथन ने, डब्ल्यू सी बी शेयर्स ने, मार्गरेट मान ने या जे डी ब्राउन ने?
जेडी ब्राउन ने मार्गरेट, इन सब की वर्गीकरण पद्धतियाँ भी है ना। रंगानाथन की वर्गीकरण पद्धति कौन सी है? सी सी। जेडी ब्राउन की कौन सी है? Subject classification. और मार्गरेट मान की वर्गीकरण पद्धति और डब्ल्यूसीबी शेयर्स की कौन सी है? बताइए फटाफट। शेयर्स और मार्गरेट मान की वर्गीकरण पद्धतियाँ नहीं है, ठीक है। आंसर दीजिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर आठ। वेरी गुड। ये आइडिया वर्बल और notational plane doctor S R Ranganathan की देन है, जिसको उन्होंने प्रोलीगोमिना टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन, जिसको उन्होंने प्रोलीगोमिना टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन में, प्रोलीगोमिना टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन में कब आया था इसका फर्स्ट एडिशन में? फर्स्ट एडिशन में 1937। उसके बाद उन्नीस सौ सत्तावन में प्रोलीगोमिना का एडिशन आया आपका सेकंड, और 1967 में प्रोलीगोमिना का एडिशन आया थर्ड। तो आइडिया वर्बल और नोटेशनल प्लेन यानी रंगानाथन ने जो वर्गीकरण के सिद्धांत बनाए, सूत्र बनाए, उपसूत्र बनाए, कानून बनाए, अभिधारणाएँ बनाई, प्रिंसिपल्स एंड पोस्टुलेट्स बनाए, पक्ष अनुक्रम के सिद्धांत बनाए, वो सब उन्होंने ये प्रोलीगोमिना टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन में ही दिए थे। और प्रोलीगोमिना टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन के 1967 के एडिशन में ही उन्होंने गत्यात्मक यानी dynamic theory of library classification को भी दिया था। आपकी फोर्थ यूनिट में है पुस्तकालय वर्गीकरण के सिद्धांत। तो पुस्तकालय वर्गीकरण के दो प्रकार के सिद्धांत हैं, descriptive theory of classification and दूसरी क्या है आपकी dynamic theory of classification. Descriptive theory बहुत लोगों ने दी है, जे डी ब्राउन ने दी है, डब्ल्यू सी बी शेयर्स ने दी है डिस्क्रिप्टिव थ्योरी, और आपकी डब्ल्यू एच ह्यूम ने भी दी है डिस्क्रिप्टिव थ्योरी। तो ये डिस्क्रिप्टिव थ्योरी ब्लिस ने भी दी है, हेनरी ब्लिस। लेकिन गत्यात्मक सिद्धांत या आपके पुस्तकालय वर्गीकरण की डायनेमिक थ्योरी एकमात्र रंगनाथन ने दी है। क्या फर्क है डिस्क्रिप्टिव और डायनेमिक में? डिस्क्रिप्टिव जो पहले गलती कर और फिर सीख, डिस्क्रिप्टिव थ्योरी पहले गलती करते व्यक्ति, पहले वर्गीकरण पद्धति का उपयोग करो, उसमें से कुछ परेशानियाँ हो, फिर सिद्धांत बनाओ। रंगानाथन ने पहले ही वर्गीकरण पद्धति को इन सिद्धांतों के आधार पर बनाया था। गत्यात्मक सिद्धांत का मतलब है जो गतिशील हो, जो समय के साथ चलने वाले हों, और रंगानाथन ने ही गत्यात्मक या dynamic theory of library classification बनाई थी। Very good Rajendra Prasad, happy to see you, आपने सारे जवाब दिए। चलिए आपकी फर्स्ट और फोर्थ यूनिट तो पूरी तरीके से चेंज है बच्चों। नेक्स्ट है पुस्तकालय की आधारशिला पुस्तकें हैं और पुस्तकालय अध्यक्षता की आधारशिला वर्गीकरण। ग्रंथालय की आधारशिला ग्रंथालयत्व यानी लाइब्रेरियनशिप है एंड जो ग्रंथालयत्व की आधारशिला है वो वर्गीकरण है। The foundation of library is to book and the foundation of library librarianship is classification. किसका कथन है बताइए? ये कथन आता है बहुत थोड़े से अंतर से, दो लोगों का कथन है, एक तो डब्ल्यू सी बी शेयर्स और हेनरी ई ब्लिस, दोनों के कथन में जरा सा अंतर है। बताइए ये किसका कथन है? Question number nine. Very good Babita Kumari, very good, ये हमारे रेगुलर स्टूडेंट हैं। फटाफट बताइए, पुस्तकालयों की आधारशिला पुस्तकें हैं और किसका कथन है? ये मैं लिखवाती हूँ, जब भी वर्गीकरण की आवश्यकता लिखवाती हूँ तो वेरी गुड, नाइन का डी आया है, सबसे पहले जवाब दिया है बिंदु सुथार और Guddi Chaudhary. D is the right answer, W C B Shears. Next है, ग्रंथों को प्रयोगार्थ संग्रहित किया जाता है। उनका अरेंजमेंट क्यों कर रहे हैं? क्योंकि प्रयोग करना है हमें, अगर अरेंज नहीं करेंगे तो दोबारा प्रयोग कैसे करेंगे? और प्रयोगी ग्रंथालय वर्गीकरण का उद्देश्य है। Books are collected for use. क्यों कलेक्ट कर रहे हो? क्यों कलेक्ट कर रहे हो आप? क्योंकि हमें यूज करनी है। क्यों अरेंज कर रहे हो? क्योंकि हमें यूज करनी है। और यूज करना ही लाइब्रेरी का आधार है। किसका कथन है? Books are collected for use, they are administrated for use and it is the use which is the motive of library classification. किसका कथन है बताइए बच्चों? क्वेश्चन नंबर दस, किसका जवाब आता है सबसे पहले? Very good, S R Ranganathan, W C B Shears, E C Richardson, Margaret Mann. Confusion है, बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं, कौन सा होगा कौन सा नहीं होगा, इसका क्या उपाय है? जितने मैंने आपको नोट्स दिए हैं, सुबह उठिए, चाय के साथ जैसे पेपर पढ़ते हैं सबको नोट डाउन, सबको रीड आउट कर लीजिए, काम खत्म। जो आपने रजिस्टर बनाया है उसको रीड कर लीजिए, काम खत्म। बबीता कुमारी कह रही हैं दस का सी, बिल्कुल सही जवाब है। उत्तम सिंह जाटव ने सबसे पहले जवाब दिया है ईसी रिचर्डसन। नोट डाउन कर लीजिए, बहुत आते हैं कोटेशंस। ग्रंथों को प्रयोगार्थ संग्रहित, प्रयोगार्थ व्यवस्था और प्रयोग ही है। अगर प्रयोग नहीं करना हो तो हम क्यों लाइब्रेरी बनाएंगे? क्वेश्चन नंबर ग्यारह, हेनरी ब्लीस के अनुसार ग्रंथालय वर्गीकरण संबंधित विषयों को पास लाने में सहायता करता है। Library classification helps to bring related subject in close proximity. इसको ग्रंथों को पास लाने में सहायता करता है, इसको क्या कहते हैं? क्रमबद्धता कहते हैं, अधीनस्थता कहते हैं, सर्वसम्मति कहते हैं या अंकन कहते हैं? बताइए। हेनरी ई ब्लिस के अनुसार ग्रंथालय वर्गीकरण संबंधित विषयों को पास में लाता है। अब ये पास में ला रहा है संबंधित विषयों को, ये क्या है? ये क्रमबद्धता है या सबकी सहमति है या अधीनस्थता है यानी सबॉर्डिनेशन है या अंकन है? फटाफट बताइए, ये एग्जाम का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, वेरी गुड, ग्यारह में ए, वेरी गुड। क्रमबद्धता या इसको हम कंसिस्टेंसी भी कहते हैं। कंसिस्टेंसी के लिए हम करते हैं ग्रंथों को पास में लाने के लिए। और ये किसका कथन है, ये भी याद रखना है आपको, हेनरी ई ब्लिस का। ये भी पूछा जाता है, बहुत पूछा जाने वाला प्रश्न। Who is grammarian of librarian? ग्रंथालय वर्गीकरण का व्याकरणाचार्य कौन है? क्वेश्चन नंबर बारह, फटाफट आ जाइए बच्चों। ग्रंथालय वर्गीकरण पद्धति का व्याकरणाचार्य कौन है? Who is grammarian of library classification? Melvil Dewey, S R Ranganathan, W C B Shears या जे डी ब्राउन? आपको ये भी बता दूं, जो पुस्तकालय वर्गीकरण पद्धति का व्याकरणाचार्य है उसकी एक भी वर्गीकरण पद्धति नहीं है। सारे बच्चे गलत। पहला प्रश्न सही आया है राजेंद्र प्रसाद का, डब्ल्यू सी बी शेयर्स। याद कर लीजिए बच्चों, डब्ल्यू सी बी शेयर्स ने एक भी वर्गीकरण पद्धति नहीं बनाई है। मेलविल ड्यूई की वर्गीकरण पद्धति कौन सी है? सी। एस आर रंगनाथन की वर्गीकरण पद्धति कौन सी है? सी सी। जेडी ब्राउन की कौन सी है? Subject classification. W C B Beers की कौन सी है? नहीं। लेकिन डब्ल्यू सी बी शेयर्स ने कैनन्स ऑफ क्लासिफिकेशन को बनाया है, वर्गीकरण के उपसूत्रों का निर्माण किया है डब्ल्यू सी बी शेयर्स ने। कितने वर्गीकरण के उपसूत्र दिए थे उन्होंने? 29। उन्होंने उनतीस वर्गीकरण के उपसूत्र दिए हैं। उन्होंने मैनुअल ऑफ क्लासिफिकेशन नामक वर्गीकरण पद्धति भी बनाई थी और उन्होंने इंट्रोडक्शन, वर्गीकरण पद्धति नहीं, book, manual of library classification और इंट्रोडक्शन टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन भी उनकी पुस्तक थी। उनकी किन की? उनकी किन की? डब्ल्यू सी बी शेयर्स की। शेयर्स ने तीन किताबें लिखी, introduction to library classification, manual of class library classification and third one is canon of classification. और रंगानाथन ने जो 43 कैनन्स बनाए हैं वर्गीकरण के, उसमें भी उन्होंने डब्ल्यू सी बी शेयर्स के सिद्धांतों का या कैनन्स का प्रयोग किया है। और रंगानाथन ने क्या कहा है, शेयर्स ने किसी वर्गीकरण पद्धति का निर्माण नहीं किया है, लेकिन उनके उपसूत्र इस पुस्तकालय वर्गीकरण के क्षेत्र में किसी वर्गीकरण पद्धति के निर्माण के समान उनका जो पुस्तकालय के उपसूत्र हैं वो वर्गीकरण के क्षेत्र में महान योगदान, रंगनाथन ने भी इस शेयर्स के योगदान को महान योगदान कहा था। चलिए नेक्स्ट है, ग्रंथालय वर्गीकरण को तर्क संगत सिद्धांत पर आधारित करने आधारित करने का प्रयत्न करने वाला प्रथम वर्गाचार्य कौन था? आंसर दिया हुआ है ऊपर वाले प्रश्न का आंसर में, ऊपर वाले प्रश्न में दिया गया है। बताइए क्वेश्चन नंबर तेरह, फटाफट students, waiting for your answer, फटाफट। वेरी गुड, बहुत अच्छे तैयारी कर रहे हैं बच्चे, very good. Rajendra Prasad happy to see. 1915, 26 और 35 उन्होंने किताबों के ईयर भी दे दिए हैं। तेरह में आंसर दीजिए, तेरह में सी दे रहे हैं बच्चे, तेरह में ए दे रहे हैं बच्चे। और बताइए, और लाइब्रेरी साइंस 2.0 कह रहे हैं सी। और बताइए, सबका गलत है अभी तक, इसीलिए मैं कह रही हूं। और बताइए, प्रश्न में आंसर दिया गया है फिर भी आप नहीं बता पा रहे हैं। सुमन सुथार ने सबसे पहले जवाब दिया है डब्ल्यू सी बी शेयर। यहां पर क्या आ रहा है? वर्गाचार्य। किसका वर्गाचार्य? वर्गीकरण का। ऊपर मैंने क्या कहा? वर्गाचार्य, व्याकरणाचार्य, ग्रंथालय वर्गीकरण को तर्क संगत सिद्धांत पर। ऊपर जब मैंने कहा व्याकरणाचार्य, तब मैंने आपको क्या बताया था? उन्होंने किसी भी प्रकार की वर्गीकरण पद्धति का निर्माण नहीं किया, लेकिन उनके उपसूत्रों पर ही बाकी सारी वर्गीकरण पद्धतियां निर्भर रही और रंगनाथन ने उनके उपसूत्रों को वर्गीकरण के क्षेत्र में महान योगदान बताया है। तो तर्क संगत सिद्धांत सबसे पहले डब्ल्यू सी बी शेयर्स ने ही दिए थे। आपको मैंने ऊपर वाले क्वेश्चन में ये भी बताया, रंगानाथन ने भी अपने उपसूत्र, उससे पहले ये भी बताया कि रंगानाथन ने उपसूत्र, सूत्र सिद्धांत, पक्ष अनुक्रम के सिद्धांत ये सब दिए थे प्रोलिगोमिना टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन में। तो ये आंसर आएगा डब्ल्यू सी बी शेयर्स। तर्क संगत सिद्धांत पर आधारित करने का प्रथम प्रयास किया था शेयर्स ने, एंड then रंगानाथन।
क्लासिफिकेशन पद की व्युत्पत्ति किस भाषा से हुई है? बहुत ही आसान क्वेश्चन है ये। क्लासिफिकेशन शब्द किस भाषा का है? क्वेश्चन नंबर चौदह, फटाफट बताइए। क्वेश्चन नंबर चौदह, राजेंद्र प्रसाद ने सबसे पहले दे दिया जवाब, लेटिन, और बहुत आसान भी है। वर्गीकरण पद्धति के निर्माता को, जिसने वर्गीकरण पद्धति का निर्माण किया है उसको क्या कहते हैं? क्लासीफायर, क्लासिफिकेशनिस्ट, क्लासर या क्लासिस्ट? क्वेश्चन नंबर पंद्रह, फटाफट बताइए बच्चों। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, राजेंद्र प्रसाद। अंग्रेजी है इसलिए सही जवाब नहीं दे पा रहे हो क्या? योगिता अवस्थी ने सबसे पहले सब जवाब दिया है और आंसर गुरप्रीत कौर ने सबसे पहले दिया, गुरप्रीत कौर ने, उसके बाद योगिता अवस्थी ने क्लासिफिकेशनिस्ट। राजेंद्र प्रसाद, अंग्रेजी की वजह से आप मात खा गए यहाँ। इस तरह से प्रश्न, इसीलिए मैं क्लास में कहती हूँ थोड़ी थोड़ी अंग्रेजी से मित्रता कर लो, ये एग्जाम का ही क्वेश्चन है। क्लासीफायर कौन होता है? क्लासीफायर होता है वर्गाकार, और क्लासिफिकेशनिस्ट कौन होता है? वर्गाचार्य। चार्य में क्या छुपा है? आचार्य। आचार्य क्या करता है? विषयों का निर्माण। तो क्लासिफिकेशन पद्धति के निर्माता को क्या बोलते हैं? वर्गाचार्य। वर्गाचार्य यानी आचार्य। किसका? वर्गों का। वर्गों का आचार्य यानी विषयों की वर्गीकरण पद्धति का निर्माता है क्लासिफिकेशनिस्ट। और क्लासीफायर, क्लासीफायर जो काम करता है कार, ठीक है। तो राजेंद्र आज के बाद थोड़ी थोड़ी इंग्लिश भी पढ़ोगे ना। क्लासीफायर किसको कहते हैं फटाफट बताइए। Who is classifier? ऊपर बता दिया है मैंने क्वेश्चन का आंसर। क्वेश्चन नंबर सोलह, जल्दी बताइए बच्चों, क्वेश्चन नंबर सोलह। वेरी गुड, काफी बच्चे लाइव आ चुके हैं हमारे। आप इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। लाइक जितने बच्चे हैं लाइक जरूर करें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए जिससे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले। फटाफट बताइए बच्चों।
ट्वेंटी सिक्स में सोलह में सी, लाइब्रेरी साइंस 2.0 का काफी बड़ा दिख गया मुझे। ग्रंथ को वर्गीकृत करने वाला, बिल्कुल मैंने समझा ही दिया था ऊपर, ग्रंथ को वर्गीकृत करने वाला है वर्गा क्लासिफायर, वर्गाकार और निर्माता है वर्गाचार्य। वर्गीकरण के सिद्धांत के प्रसिद्ध विद्वान शेयर्स। ठीक है, नेक्स्ट है कौन सा व्यक्ति वर्गाचार्य नहीं है। अब मुझे लगता है आपको ये तो समझ आ गया कि वर्गाचार्य क्या होता है, वर्गाकार क्या होता है, आ गया ना समझ में। अब बताइए निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति वर्गाचार्य नहीं है? ऐसा Ranganathan, Fremont Ryder, W C B Shears या सी ए कटर। वर्गाचार्य कौन? जिसने वर्गीकरण पद्धति का निर्माण नहीं किया है। वेरी गुड, मांगाराम ने जवाब दिया है पूरा का पूरा डब्ल्यू सी बी शेयर्स, और W C B Shears answer C है। अजीत शर्मा दे चुके थे सबसे पहले। W C B Shears is the right answer. कौन सा व्यक्ति वर्गाचार्य नहीं है? रंगानाथन है, सीसी बनाई है, राइडर है, राइडर्स की Ryder's international, Ryder's international classification है, इंटरनेशनल क्लासिफिकेशन है, ठीक है। और चार्ल्स सेमी कटर की कौन सी है? एक्सपेंसिव, एक्सपेंसिव क्लासिफिकेशन। तो बच कौन गया? बच गए शेयर्स। अठारह है study of general categories applicable to classification नामक ग्रंथ के लेखक का नाम बताइए। अब ये थोड़ा मुश्किल है, बताइए, सोच के बताइए। क्वेश्चन नंबर अठारह, वेरी गुड, मैं आपके कमेंट्स देख रही हूँ। क्वेश्चन नंबर अठारह, study of general categories applicable to classification नामक ग्रंथ के लेखक का नाम बताइए। Very good, Eric D Grolier. Eric D Grolier हैं study of general categories applicable to classification नामक ग्रंथ के जो लेखक हैं that is Eric D Grolier. Barbara Kyle, W C B Shears और एस आर रंगनाथन के ग्रंथों की तो सूची नहीं है, इन्होंने काफी काफी ग्रंथ लिखे हैं। अगर इन पर हम बनाएँगे तो एक एक वीडियो कम से कम पंद्रह पंद्रह बीस बीस मिनट का इन पर भी बन जाएगा।
नेक्स्ट है question, prolegomena to library classification नामक ग्रंथ के लेखक का नाम बताइए। बहुत आसान है, फटाफट बताइए बच्चों। Who is the author of Prolegomena to Library Classification? अभी अभी मैंने बताया, तीन एडिशन आए इसके प्रोलिगोमेना टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन के, तीन एडिशन आए। आपको मुझे बताना है कौन इसके ऑथर हैं। फटाफट बताइए। प्रोलिगोमेना, वेरी गुड, उन्नीस का बी बी बी। अच्छा, इसके प्रकाशक कौन है ये भी बताइए। ये क्वेश्चन अभी रिसेंटली किसी बच्चे ने पूछा था मुझसे, इसके प्रकाशक का नाम फटाफट बताइए, इसके प्रकाशक कौन है? प्रोलिगोमेना टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन के प्रकाशक कौन है? वेरी गुड, वेरी गुड, जल्दी जल्दी बताइए बच्चों, कौन है प्रकाशक? इस प्रोलिगोमेना टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन का फर्स्ट एडिशन प्रकाशित किया था माला ने, इसका सेकंड एडिशन प्रकाशित किया लाइब्रेरी एसोसिएशन यूके ने। ठीक है, second edition library association UK ने, यूके के जो विद्वान थे उन्होंने रंगानाथन की जो रिसर्च है उसका बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस समझी और उनको रिसर्च के लिए प्रोत्साहित किया। रंगानाथन ने जो विषय निर्माण की विधियाँ बनाई वो भी एफआईडी के महासचिव थे डोंकर ड्यूविस। डोंकर ड्यूविस ने एफआईडी के महासचिव डॉनकर ड्यूविस ने ही रंगानाथन को प्रेरित किया, आमंत्रित किया कि वर्गीकरण के क्षेत्र में वो ज्ञान जगत की संरचना, उसके गुण, उसकी विशेषताओं को समझें और उस पर कोई शोध करें। रंगानाथन ने उनका आमंत्रण स्वीकार किया और रंगानाथन ने 1950 में विषय निर्माण की चार विधियों का निर्माण किया। ठीक है, नेक्स्ट है विषय निर्माण की विधियों को अगर आप जानना चाहते हैं तो मेरा modes of formation of subject का वीडियो पड़ा है, आप देखिए। चलिए नेक्स्ट है बच्चों, डेसिमल क्लासिफि ग्रामर ऑफ क्लासिफिकेशन नामक ग्रंथ के लेखक का नाम बताइए। Who is the writer of grammar of classification? कई बार आ गया ये घूम फिर के question. Who is the writer of grammar of classification? Question number बीस। जल्दी जल्दी जल्दी, वेरी गुड, कई बार हम कर चुके हैं। बी नहीं, बी नहीं है।
ग्रामर ऑफ क्लासिफिकेशन कौन है? फटाफट 20 में राजेंद्र प्रसाद ने जवाब दिया है, यानी आप ध्यान से देख रहे थे डब्ल्यू सी बी शेयर। मैंने बताया अभी आपको वर्गीकरण का व्याकरणाचार्य किसने, कौन सा ऐसा विद्वान है जिसने किसी भी वर्गीकरण पद्धति का निर्माण नहीं किया? डब्ल्यू सी बी शेयर्स। लेकिन फिर भी वर्गीकरण के क्षेत्र में उनका योगदान अमूल्य है, अकथनीय है, अवर्णनीय वर्णनीय है, मतलब उनका योगदान बहुत बड़ा माना जाता है। चलिए बच्चों, आज थोड़ा लेट हो गई थी तो आज के लिए इतना ही काफी है। हम फिर मिलेंगे। आप जरूर से वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है। बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। अभी मेरी दूसरी प्रैक्टिकल की क्लास है तो मिलती रहूंगी आपसे जल्दी जल्दी, ठीक है। ओके बच्चों, गुड नाइट, टेक केयर, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, आनंद करिए, पढ़ते रहिए। हाँ वाकई में बहुत हल्के हल्के से दिख रहे हैं ये, ध्यान रखूंगी बच्चों अगली बार से मैं।
Calm your mind with chakra based meditation music. Saregama Carvaan Wellness.
झुकी झुकी सी नजर बेकरार है कि नहीं, झुकी झुकी सी नजर बेकरार है कि नहीं, दबा दबा सा सही दिल में प्यार है कि नहीं, झुकी झुकी सी नजर। तू अपने दिल की जवां धड़कनों को गिन के बता, तू अपने दिल की जवां धड़कनों को गिन के बता, मेरी तरह तेरा दिल बेकरार है कि नहीं? दबा दबा सा सही दिल में प्यार है कि नहीं? झुकी झुकी सी नज़र। वो पल के जिसमें मोहब्बत जवान होती है, वो पल के जिसमें मोहब्बत जवान होती है, उसे एक पल का तुझे इंतज़ार है कि नहीं? दबा दबा सा सही दिल में प्यार है कि नहीं? झुकी झुकी सी नज़र। तेरी उम्मीद पे ठुकरा रहा हूँ दुनिया को, तेरी उम्मीद पे ठुकरा रहा हूँ दुनिया को, तुझे भी अपने पे ये एतबार है कि नहीं? दबा दबा सा सही दिल में प्यार है कि नहीं? झुकी झुकी सी नज़र।
चिट्ठी न कोई संदेश हो, चिट्ठी न कोई संदेश, जाने वो कौन सा देश जहाँ तुम चले गए। चिट्ठी न कोई संदेश, जाने वो कौन सा देश जहाँ तुम चले गए। चिट्ठी न कोई संदेश, जाने वो कौन सा देश।